मोधी सरकार से कॉंग्रीस के तीके सवाल देश पर चड़े कर्ज पर कॉंग्रेस ने दागे सवाल सुप्रिया श्रीनेतरे केंदर से क्या-क्या पूछा और नौ साल का क्योंकि जर्श्न मोधी सरकार बना रही है तो जरूरी है कि आईना भी दिखाया जाता रहे नरेंद्र मोदी जी ने वो कीर्टीमान स्थापित किया है जो इस देश के चौदा प्रधान मंत्री उनसे पहले नहीं कर पाएं इस देश के चौदा प्रधान मंत्रियों ने कुल मिलाकर मात्र 55 लाख करोड रुपए का करजा लिया 67 साल में 14 प्रधान मंत्रियों ने कुल 55 लाख करोड का कब्जा लिया और हर बार रेस में आगे रहने की चाहत वाले नरेंद्र मोदी जी ने पिछले 9 साल में हिंदुस्तान का करजा तिगुना कर दिया 600 लाख करोड रुपए से जादा का करजा उन्होंने मात्र 9 साल में ले लिया कहा 67 साल में 55 लाख करोड लिया गया था तो एक नया कीरती मान उन्होंने वो स्थापित किया जो इस देश के 14 और प्रधान मंत्री नहीं कर पाए सिंपल तोर पर बता दूँ अगर इस समय इस वक्त इस सेकेंड पर एक बच्चा इस देश में पैदा हो रहा है तो उसके सिर पर भी एक लाख बीस हजार रुपए का करजा लादने का काम मोधी सरकार ने पिछने 9 साल में किया है और अगर और सिंपली बोलने पर आ जाओं तो हर सेकेंड इस सरकार ने 4 लाख रुपए का करजा लिया है हर मिनिट पर लगभग धाई करोड का लिया है हर घंटे पर 144 करोड का करजा लिया है 3456 करोड का करजा हर दिन लिया है हर महीने 1 लाख करोड से जादा और हर साल लगबग 12.5 लाक करोड का करजा लिया है इसलिए 9 सालों में 100 लाक करोड से जादा का करजा लेने का कीरतिमान और इस देश के लोगों पर करजा के बोश तले उनको दमाने का कीरतिमान नरेंदर मोधी जी निस थापित किया है आप इनसे कोई भी सवाल पूछी ये बाकी देशों की बात करते हैं तो उस पर भी आइना दिखाना जरूरी है भारत का डेट टु जी डी पी रेशियो मतलब करज और जी डी पी का जो अनुपात होता है जो रेशियो होता है वो 84 प्रतिशत पर है इस समय और हमारे तरह की जो emerging market economies है या प्रगती शील developing economies जिनको कहते हैं उनका ओसतन ये रेशियो साड़े 64 प्रतिशत पर है हमारा 84 प्रतिशत पर है उनका साड़े 64 प्रतिशत पर है 64.5 परसेंट पर एक समस्या और भी है जब आपका रिड एक सो पच्पन लाख करोड हो जाता है तो उस पर आपको ब्याज भी चुकाना पड़ता है हर साल 11 लाख करोड तो सिर्फ ब्याज चुकाने में मतलब interest payment में दिया जा रहा है 11 लाख करोड उस से कितने IIT कितने AIMS बन सकते हैं कितने लोगों का इलाज हो सकता है कितने बच्चे कुपोशित होने से बच सकते हैं कितनी मिड़े स्कीम चल सकती हैं इसका अनुमान ही नहीं लगाया जा सकता है 11 लाख करोड सिर्फिस डेट की सर्विसिंग में जिसको interest payment कहते होता है लेकिन एक बहुत भयावे चीज हो रही है CAG की रिपोर्ट यह हमारी रिपोर्ट नहीं है यह CAG की रिपोर्ट है और CAG की रिपोर्ट यह साफ तोर से कहती है कि 2020 में ही हमारी जो रिण स्थिर्टा थी जिसको debt stability कहते हैं वो negative में जा चुकी थी और तब debt to GDP ratio तब रिण और GDP का अनुपात मात्र 52 प्रतिशत था अब वो 84 प्रतिशत है तो हमारी debt repayment की करजे को पाटने की क्षमता पर भी सवाल उठाया जा रहा है ये भयावे स्थिती हो रही है